इसी तरह हाकिम खां सूर पठान मेवाड़ में और राणा प्रताप की सेना में कौमी एकता का और अटूट विश्वास का प्रतीक थे। ये चार पंक्तियां पंडित नरेंद्र मिश्र की आ, मैं आपको सुनाना चाहूंगा। वो मुसलमान था, वो मुसलमान था पर उसने मेवाड़ी आन नहीं तोड़ी, गिर गया शीश धड़ से कटकर फिर भी तलवार नहीं छोड़ी। है अभी वक्त अब भी देखो, है अभी वक्त अब भी देखो, जाबाज पठानी हस्ती को, हल्दी घाटी के योद्धा को, लासानी वतन परस्ती को। आदर्श छोड़कर मुल्क कोई दुनिया में खड़ा नहीं होता, कोई मजहब मिट्टी की असमत से बड़ा नहीं होता। ये पंडित नरेंद्र मिश्र के शब्द हैं जो उन्होंने हाकिम खां सूर पठान के लिए कहे। मित्रों, और इस अवसर पर मैं लोभ संवरण नहीं कर पा रहा हूं। मेरी एक छोटी सी कविता जो स्वाभिमान को समर्पित है, आज ये महनीय अवसर है, बड़ा अवसर है, मैं अपनी भावनाएं, अपनी पंक्तियां मैं आपके समक्ष रखता हूं। मैं सूरज को नहीं जानता, कविता का शीर्षक है स्वाभिमान। मैं सूरज को नहीं जानता, मैं चंदा को नहीं मानता, नक्षत्रों की कुटिल चाल को मैं कदापि नहीं पहचानता। मैंने जो कहा वही सत्य, मैंने जो किया वही कृत्य, मैंने जो देखा वही दृश्य, मैंने जो सुना वही श्रव्य। कई किन्नरियों ने काम दृष्टि भी दी मुझको, कई वल्लरियों ने देह यष्ट भी दी मुझको। मैंने उनको दुत्कार दिया, मैंने उनको फटकार दिया, यदि आसमान भी मुझसे झुककर नहीं मिला तो उसका व्यक्त मैंने आभार किया। मैं वारी बूंद पर मैंने ना सागर का आधिपत्य स्वीकार किया, मैं याचक बनकर नहीं पला, ना हाथ जोड़ देवों के समक्ष व्यक्त आभार किया। मनुष्य का अस्तित्व क्या है, कैसा होना चाहिए उसका सब, मैं वारी बूंद पर मैंने ना सागर का आधिपत्य स्वीकार किया, मैं याचक बनकर नहीं पला, ना हाथ जोड़ देवों के समक्ष व्यक्त आभार किया। मैं हिमाद्रि और हिमखंडों की महाशिला, चक्रवात और तूफानों के महाकोप से मैं किंचित भी नहीं हिला। कई बार बवंडर आए मुझसे मिलने को, मैंने उनको अनदेखा किया, मैं उनसे नहीं मिला। मैं युग स्नेही दुखों की सिद्धि साधूंगा, मैं युग स्नेही दुखों की सिद्धि साधूंगा, सुखों को अपने खूंटों से बांधूंगा। मैं साथ ही नहीं कदापि तिमिर हर तारों का, मैं संगी सदा सदा से हूं अंधियारों का। मैं ना इच्छुक मलय पवन की गंधों का, वामा की वेणी से आती हुई सुगंधों का, मैं प्रखर विरोधी संबंधों के धंधों का, कायर समझौते वाले सब प्रतिबंधों का। मुझमें लेश मात्र भी डाह नहीं, इंद्रासन की भी चाह नहीं, वरुण तराए अग्नि जलाए धरती लीले सागर पीले, इसकी भी परवाह नहीं।
मैं प्रलंकर शिव के डमरू का रौद्र राग, भगवान एकलिंग का पावन स्मरण करते हुए मैं ये पंक्ति आपको समर्पित करता हूं। मैं प्रलंकर शिव के डमरू का रौद्र राग, मैं वडवानल जो है सागर में छुपी आग, मैं विरंच विरचित सृष्टि का पूर्ण भाग, मैं धराधार धरणी धारक हूं शेषनाग। मैं ब्रह्मा से बोलूंगा, इस रचना की गति बंद करो, छली छद्मियों नपुंसकों की संरचना को बंद करो, इस भ्रष्ट धृष्ट निकृष्ट पीढ़ियों को प्रभु तुम तो पथ दो, मुझे बनाकर नाग वासुकी पुनः मंदराचल मत दो। इस मंथन से जो निकलेगा हालाहल वो मैं पी लूंगा, मैं शिवसा विषपाई होकर शिव के चरणों में जी लूंगा। जो लक्ष्मी मांगे लक्ष्मी दे दो, अमृत मांगे अमृत दे दो, पर मुझको सारे फंदों से, इन मायावी संबंधों से मुक्त करो, बस शिव की शरणागत दे दो। मैं सूरज को नहीं जानता, मैं चंदा को नहीं मानता। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।